असलाम लेकून, I am Samaray Shaheen. किन्डम प्लांटी हम लोगों ने स्टार्ट किया वा रहे हैं. किन्डम प्लांटी में हम लोगों ने आज डिसकस करना हैं जिनटोब स्थ 20。 सपोंप से कौम्पलक्स घुमिल्ब से इवॉलब हुए एंपिछला में जिम्नोग को इंटेल से पड़ा था जिम् gliमस वर्ण वो ते बौलन फ्रूटस फ्लावर् फॉर्मिशन नहीं हो थ जबके angio sperm का मतलब होता है enclosed seed ऐसे पोदे जिनका seed enclosed होगा जिनका seed fruit के अंदर enclosed होगा उन्हें angio sperm बोलते हैं angio sperm में first of all flower formation होती है और यह most complex group है यह heterosporus है उसके इलावा यह flowering plants है इनमें flower होंगे flower के बाद fruit बनेगा fruit formation के बाद क्या होगा flower फिर fruit formation होगी fruit formation के बाद उनने fruit formation होगी तो जो fruit formation है उसमें seeds formation होगी और fruit जो है वो उसको dispersal में help out करवाता है तो ये flowering vascular plants इनको हम बोलते हैं इनमें flowers भी होते हैं और ये tracheophyta से belong करते हैं इनमें vascular bundles मौजूद होते हैं इनमें seeds होगे वो literally enclosed होता है मतब हम mean उसको होते हैं enclosed जिसके meaning ही है कि enclosed seed के इनका seed जो है वो enclosed होगा fertile leaves जो हैं वो इसके get ovule के get integument बना देती है और integument क्या करता है उसकी covering होती है उसकी protection करता है अब fertile और sterile की आप लोगो ने meaning जेहर में रखने है fertile का मतब वो होता है जो next of suffering produce करने के चलाहित रखते है जब कि stririle का मुराद होते है कि जो next of suffering produce नहीं कर सकते हैं अब इसमें जब flower formation होगी तो ओवरी जो है flower की ओवरी वो fruit में convert हो जाती है और flower की जो ओवरी में ovules होते है वो seeds में convert हो जाते है जिसके विज़से seeds के अंदर sorry fruit के अंदर seed enclosed होता है ये most diverse group है और successful group है इसकी तकरीब बन 2,35,000 से 3,60,000 species जो है वो scientist ने उनके बारे में research की भी है तो बहुत ज़्यादा इसकी species पाई जाती है ये dominant है ठीक है dominant मतब बहुत ज़्यादा ये पाई जाते है gymnospermia यहां पे बहुत कम होते है या तो ornamental purpose के लिए यूज के जाते है या पर northern areas में grow करते है जबकि जो है most successful plants है ये northern areas में desert में हर तरह की land में grow करते हैं ये successful plants है तो इनका क्योंकि इनके ओपर fruit formation होता है जिसके वज़से इसकी dispersal easy हो जाती है dispersion easy होती है इसकी reproduction flower formation के वज़ा से easy होगी जिसके वज़ा से dispersed बहुत दूर तक disperse हो जाते है for example अगर हम कहते है कुछ crow गएरा जब शेहतूत का mulberry का season होता है तो वो शेहतूत को खाते हैं जब वो खाते हैं तो उनके beach होगे ना उनका digestive system उसको digest नहीं कर पाता वो beach उनके feces में वैसे ही मौजूद रहते हैं जब वो birds fly करके किसे दूसरी जगह पर पहुँचते हैं तो वहाँ जाके तो वो feces क्रीट करते हैं तो उस excretion में वो seeds भी मौजूद होते हैं mulberry के seeds मौजूद होते हैं वो वहाँ पर grow कर जाते हैं तो इस तरह जो इनके fruit formation है fruit उनकी dispersion में help out करवाती है उसके इलावा ये heterosporos होते हैं होते हैं प्लांट सक्रीबन सारे ही आर्ट्रोफिक होते हैं उसके इलावा ये बहुत highly evolved है मतब सिंपल ब्रायोफाइट से ये evolve हो है और ये complex सच लास्ट पे उन्यूस्ट में याद आती है complex plants है ये heteromorphic alternation of generation शो करते हैं hetero mean different morphic का मतब होते हैं मतब इसमें दो तरह का स्पोर्स बनते हैं microspore और megaspore तो ये heteromorphic alternation of generation शो करते हैं इसमें fruit flower formation होती है flower से fruit बनते हैं fruit से seed बनते हैं ये हैं एंजिस्पर्म की characteristics मतब इसमें flower formation होगी fruit formation होगी और seed formation होगी अब life cycle देखते हैं तो ये deplight sporophyte produce करते हैं इसके जो plant body है तमाम cells में two and number chromosomes होते हैं stem, root और leaves को हम बोलते हैं ये इसके sporophyte body है इसके important reproductive parts होते हैं flower के अगर flower को देखा जाए तो इसमें दो तरह के parts होते हैं essential parts होते हैं non-essential parts होते हैं ठीक है जो इसके pedicel है वो modified होके उपर flower बना देती है ठीक है फ्लावर मोडिफाइड शूट जो है वो क्या modified शूट थैलमस में convert होगे और थैलमस in large होके pedicels जो है एंड जो उसका pedicel होगा वो flower में convert हो जाएगा उसके पर floral leaf बन जाएगा floral leaf में sapple petals आ जाती है floral leaf में sapple green कलर की होती है petals colorful होती है yellow orange मतलब उनके ऐसे colors होती है shocking color होंगे जो के ज्यादा से ज्यादा insects को अपनी तरफ attract करेंगे insecting की pollination करवाएंगे और इसके लावा stamen और carpel stamen male reproductive part है और carpel female reproductive part है non essential parts ऐसे parts reproduction में help out नहीं करते not essential role in reproduction में help out नहीं करते जैसा कि sapple और petal sapple और petal का काम होता है internal part की सिर्फ protection करते है यह वाले parts थी sapple यह green पतिया petals colorful पतिया जबके उसके इलावा यह क्या करवाती है इसकी protection करेंगी number two पे यह pollination में help out करवाती है जितनी यह colorful होंगी petals उतने ज्यादा insects इसकी तरफ attract होंगे pollination करवाएंगे pollination के बाद seed formation होगी और fruit formation होगी essential parts वो होते हैं जो pollination में help out करवाती है उसके साथ साथ reproduction के लिए बहुत ज़्यादा important होते हैं इनके गया reproduction नहीं होगी reproduction में directly take part करते हैं उन्हें essential parts बोलते हैं जैसा के कारपल और stamen कारपल female reproductive part है stamen male reproductive part है इसके उपर enthers बनेंगे enthers के उपर pollen grain बनेंगे और pollen grain stigma से style से होते हुए ये ovary का उपर वाला part जो broad है इसको हम बोलती हैं ये stigma है ये neck इसकी हम बोलेंगे style है और इसका जो broad लोगर पारट है इसको ovary बोलती है ovary में immune formation होती है enter के उपर pollen grain बनेंगे और pollen grain transfer होंगे stigma के तुरू style और फिस ovary के अंदर ये ovary में transfer होंगे वहाँ पे ovaryol से fertilization होगी endos pump बनेगा और फिर उससे embryo बनेगा कारपल क्या है ये female reproductive part है इसमें stigma style ovary होती है ये वाला कारपल ये female reproductive part है stigma दरम्यान वाल style और lower part को हम ovary बोलती है इसी तरह जो male reproductive part है इसको हम stamen का नाम देते हैं stamen क्या करता है stamen में enter होती है और filament होते है enter इसकी long branch है उसके उपर sorry filament इसकी long branch है enter इसके उपर लगे हुए है और enter के उपर mitosis के दरिए इसके उपर pollen grains बनेंगे अब यह flower दिखाया गया है इसमें ovary lower part फिर style और उसके बास stigma pollen grain transfer होंगे यहां से अब जो micro spore है वो germinate microscope शूरू से भी पढ़ा है कि micro spore smaller gamit को बोलते है mega spore large gamit को बोलते है अब micro spore germinate करके male gamitophyte बना देता है male gamitophyte जब fertilize करेंगे तो उससे क्या होगा male gamitophyte pollen pollen grain में ना देंगे और उसके साथ-साथ वो क्या करवाएंगे pollination करवाएंगे देखें, micro spore germinate किये male gamitophyte में ना दिया male gamitophyte में pollen में ना दिया अब कारपल जो है इसका बेसल जो पार्ट है लोर पार्ट है उसमें उसे ओवरी बोलते हैं और इसके उपर जो ब्रॉडर पार्ट है उसे stigma का नाम देते हैं और neck इसकी style कहलाती है अब ओवरी में बहुत सारे ovules होते हैं ovule इनकी fertilization के बाद वो seed में convert हो जाते हैं ovule के definition पहले भी पढ़ी Intagument in Dehistant Covering को हम ovule का नाम देते हैं अब male gametophyte में क्या है एक cell होता है nucleus होता है वो divide होके दो में convert हो गया दो में जब convert हुआ तो उन्होंने tube nucleus डिवैलप करना शुरू कर दी इसकी long tube convert बनाना शुरू कर दी जो pollen ovule में ग्रोव करेगी tube nucleus इसमें दोनों nucleus हो है वो move करेंगे tube बन जाएगी अब microspore जो है वो बनते है mitotic division से यहाँ पर एक था इसकी mitosis होई एक nucleus की दो nucleus बन गए दो nucleus बन गए दोनों 1N है यह दोनों क्या करवाएंगे tube nucleus बनाएंगे इसमें दो nucleus मुझूद होते है इसको male gametophyte का नाम देते है क्योंकि इसमें tube होगी male gametophyte क्या होता है pollen tube होता है इसको male gametophyte क्या है बहुत सारी changes दकर होती है female part of the plant में और व्यूल को जो ready करती है ठीक है fertilization के लिए अब female की जो female part में seven cells पड़े वे होते हैं एक egg cell एक polar cell होता है एक egg cell होता है बाकी जो cells है वो उनकी उनका इतने reproduction में रोल नहीं होता है major role polar bodies का और egg cell का होता है अब mega spore within the ovule develop into female gametophyte micro spore male gametophyte में convert होगा और mega spore female gametophyte में convert होते है female cells में female gametophyte में seven cells होते हैं यह आपको नजर आ रहे हैं seven cells होते हैं इनमें से एक egg cell होता है जिसको हम oospore या ovum का नाम देती है oospore की जब fertilization हो जाती है तो यह oospher में convert हो जाता है fertilization से पहले इसको egg oospher या ovum बोलेंगे fertilization के बाद यह oospher में convert हो जाता है जबकि इसमे 2N number है 2N number है इसमे 1N है एक chromosome है सब में और इसमें 2 chromosomes मुझूद है तो इन दोनों की fertilization होगी एक male gamete इस egg के साथ combine करके 2N में बना देगा और एक male gamete इस endosperm के साथ combine करेगा इसमें पहले से 2N है तो यह 3N number of endosperm बना देगा polar body endosperm में convert हो जाएगी अब pollen tube जो है वो style के तुरू transfer होगी और क्या करेगी अपना जो male gamete है इसको female gamete of fight में discharge करेगी इसमें से एक के साथ का mine होगा ठीक है two male gamete fuse करेंगे एक act के साथ fuse करेगा उसको एक को वो सफेर को वो spore में convert कर देगा ठीक है वो सफेर को वो स्पोर में convert करेगा जबके दूसरा जो male gamete है मुझ के साथ का माइन होगा उसको फ्यूज के साथ होगा और इसको three and triploid में convert कर देगा या इसको endo spore का नाम देते हैं ठीक है polar body endo spore में convert हो जाएगी एग या वो स्पोर में convert हो जाएगा आप जो वो स्पेर है वो डिवेलप हो जाएगा एंब्रियो में और एंब्रियो में और जो endo spore में endo spore embryo को nutrients परवाइड करेगा यह nutritive tissue बन जाते हैं उसके बाद आगे है कि जो integument evuels है वो क्या है उसके और व्यूल के गज़त वो एक टैस्टा बना देगा जिसको सीट को बोलते हैं यह कि फ्रूट के गज़त वो परिकार्प बना देती है जिसको परिकार्प बोलते हैं अब जो सीट जो है वो सेचिवाबल जब condition मिलती है water temperature pH है तो वह सीड जो है वह ग्रोव करने शुरू कर देता है नवाइर्मेंट में अब्रियों में कंवर्ट हो जाता और बना देता है इस पोरोफाइट क्या है प्लांट बॉड़िये sporophyte बना देगा अब जो triploid endosperm था उसका क्या काम बना होगा वो भी तो बना था जाहिर एक भी बना endosperm भी बना तो endosperm जो है वो nutrients provide करते हैं जो embryo grow कर रहा होते हैं तो कभी-कभी वो सारे के सारे nutrients को absorb कर लेते हैं और कभी वो nutrients वैसे ही रहते हैं ठीक है कभी-कभी cotylidant उसको absorb नहीं करते हैं तो endosperm जो है वो प्रिजिस्ट करता है seed के साथ उसको हम endospermic seed बोलते हैं जिसके साथ endosperm प्रिजिस्ट करता है अब double fertilization होती है जैसे के पहले हमने कहा कि एक male gamit egg के साथ combine होके उस फियर को उस पोर में convert करता है एक को उस फियर में convert करता है दूसरा male gamit polar body के साथ combine होके उसको 3N में endosperm में convert करता है ठीक है तो इसको हम double fertilization बोलते हैं 2N और 2N egg और 3N endosperm बनता है इसमें इसको double fertilization का नाम देते हैं यह life cycle भी दिखाया गया है एक फ्लावर है उसमें एंथर भी बन रहे है उसमें मतब मेल gamit भी है female gamit भी मुझूद है इसमें क्या होगा माइक्रो स्पोर बनेंगे इसमें फीमेल में gamit को transfer करवाएगा और व्यूल तक इसमें female gamitophyte में seven cells होते हैं एक endosperm के साथ combine होगा male gamit और एक fuse करेगा और एक एक के साथ fuse करेगा जो एक के साथ fuse करेगा वो 2N number produce करवाएगा deployed number और जो करेगा वो उसको पोलर बाड़ी के साथ कमबाइड करके इसको एंडो स्पर्म में convert कर देगा उसमें three N numbers होंगे अब उनकी fusion होगी fertilization होगी फिर उससे क्या होगा seed formation होगी seed grow करेगा और फिर वो plant बना बाड़ी बना देगा जिसे हम sporophyte बोत है sporophyte पर flower बनेंगे और इस तरह next cycle continuous रहेगा यह इंपोर्टन टॉपिक इसको चित्रिके से कर लेना है angiospermia जैमनोसpermia जैमनोसpermia में आप लोग ने life cycle त्यार नहीं करना उसको एक दफ़र रीट करना है बस इस लिबस में include नहीं है वो आपको सरफ इस से बढ़ाया था था कि life cycle जो है वो comparing easy हो जाया आप लोग के लिए और यह important topic तिस से करवा दिया गया यह वैसे तो इस चैप्टर का last topic है लेकिन पीछे से हमने ब्रायोफाइट्स का एक topic छोड़ा है ब्रायोफाइट्स की classification तो कल वो आप लोग का होगा hepatic oxygen ब्रायोफिडा और healthy oxygen वो करना है आप लोगों ने thank you और इसको चैप्टर को त्यार करने है बहुत important है अल्ला अफिस